तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर तुम देखोगे यहाँ से इलेक्ट्रिक और magnetic field of electromagnetic wave, आ, ये बेसिक जो है वेव की प्रॉपर्टी है, उस पर सवाल अगर बेस है, तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की equation is equal to A sine omega T, omega T minus K X आ रहा है, तो जो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड की इक्वेशन आएगी, मैग्नेटिक फील्ड की इक्वेशन आएगी यहाँ से B sine omega T minus K X आ सकती है, समझे? क्योंकि यहाँ पे देखो दो वेव, यहाँ से ये जो फेज है वो चेंज नहीं होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड ये जो फेज, ये जो फेज होता है, ये, ये फेज ये चेंज नहीं होता यार। तो इसका मैग्नेटिक फील्ड का फेज फाई वन है, इसका फेज फाई टू है, तो फेज फाई वन बराबर होता है फेज फाई टू, और इनमें चेंज इन फेज जो है वो जीरो आता है। ये हमें याद रखना, सेम फेज में होते हैं, इन सेम फेज होते हैं। और दूसरी बात यह है कि परपेंडिकुलर होते हैं। अगर वेव इधर जा रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इधर जा रही है, डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन, तो direction of propagation perpendicular to electric vector और परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक वेक्टर, तीनों आपस में परपेंडिकुलर होते हैं और सेम फेज में होते हैं, तो सी ऑप्शन सही है।